हलो मेरे प्यारे बच्चों स्वागत है आपका आपके चैनल SRS Learning में बच्चों ये हमारी 9th किलास की विज्ञान की वक्षिट है कारे पत्रक जिसको हम बोलते हैं उसकी जो संख्या है बेटा वो है 5 और जो हमारी दिनाख है तिधी है वो है 16 अप्रिल 2021 तो ये हमारी जो 9th किल इसकी 5th जो है आज की वक्षिट है सबसे पहला आपको करना किया है आपको यहां पर अपना नाम लिखना है और अपनी जो करक्षा अथियापक मतब जो आपके किलास टीचर होती है उनका जो है नाम लिखना है तो शुरू करते हैं चैप्टर जो हमारा चल रहा है इसमें आ कोई पदार शुद भी है और अगर है तो कैसे तो यह जो बच्चा है यह क्या अपनी दीदी से पूछ रहा है तो जो इसके दीदी है वो जवाब देती है ग्यान हमारे आसपास बहुत से ऐसे पदार्थ है जिनका उप्योग हम शुद रूप से ही करते हैं मतलब बताती है क इसने उसने तद्व और दूसरा बताया उसने यौिक तो तद्व में क्या है हमारा कित जयसे हमारा सोना हो गया चांदी हो बार्च सकते मतलब तोड नहीं सकते समानता है इन्हें धातू उपधातू और अधातू में वर्गिक किया जाता है मतलब इसको जो कैटेगरीज है जो ततू है उसको कितने उसमें बाटा गया है तीन उसमें देखो तत को धातू उपधातू और अधातू के रूप में इसको बाटा गया है इन सबी के गुंड दर्मों के दार पर ये हमारे लिए अतिन उप्योगी मद धातू हो गई उप्धातू हो गई और अधातू हो गई हमारे लिए क्या है बहुत ही महत्पून है ठीक है अब हम आगे पढ़ते हैं कि हम धातू उप धातू और धातू के बारे में अब हम क्या है जानते हैं यह होती क्या है जो धातू होती है और ठोस होती है दूसरा पॉइंट क्या है इसका यह है ताप विदूत की सुचालक होती है मतलब यह क्या है कंड़क्ट कर सकती है तीसरा जो इसका पॉइंट है वो है कि यह तरने होती है तरने का मतलब क्या होता है जिने हम क्या है तार के रूप में खीट सकते हैं जैसे हमारा हो गया सोना हो इसाल लाय जा सकता है, मतलब इनके अगात करते हैं तो आपको क्या है? आवाज आती है तो ये क्या है झा धात्व का क्या है ये? यह मतलब इसका विशेशता है कि जब हम धातु कोन होती जब क्या है जब नीचे गेरते हैं तो उसमें से क्या है आवाज आती है अब हम पढ़ते हैं अधातु क्या होती है अधातु क्या होती है जो धातु होती है इसकी बिल्कुल जो है अपोजिट होती है यह तन्ने और अगात्वर्दें नहीं होती है, मतब इनको हम खीच के ना ही तार बना सकते हैं और ना ही चोटी पति-पति चात्रों में बाट सकते हैं शेमानेरे भुंगोर होते हैं, मतब बहुत जानी से क्या है तूट जाती है यह पड़ती धवनी पूंड भी नहीं होती जब गिरती है तो जैसे प्लास्टिक होती है रबर होती है जब यह बायटन्स गिर जाये तो इन में से क्या है आवास नहीं आती ठीक है समानता है अधातु द्रव अत्वा गैस से आवसे में पाई जाती है जैसे हाइड्रोजन, का और द्रव ऑठातु द्रिव होती है तो उसमें गुण होते हैं यह थोड़े द्रॉल ए ली लेता है और यह उपधातु झाल क्न λहाता है उमें चाहिज्यान्रिकान दिसको लगा इस्कुना जर्मेनिया सरंतार्थ का वह सरलतम रूप है जो रसाइइनुक प्रकरिया दूआरसल परधारतुन से बंता है मिश्रण में ततवार का अनिष्वित अनुपात होता है क्या घ्रचा कहा साहिए ऐ‍लुमृमिन्म में कौन से को प्रयोग किया गया तो कौन से के अलुमीनम में सबसे पहले तो असान से जंग नहीं लगता और ये उश्मका अच्छा जो है सुचालक होता इसलिए हम क्या है इसको खाना बनाने के बरतन के रूप में क्या है प्रयोग में लाते हैं अब जो है हमारा फूर्ट कोशन है, कि अगात वर्देता और तन्यता को करभाशिद कीजिए, यह हम क्या है? यहां से अपना लिख लेंगे, यह क्या है तन्यता कि यहां से आप अपनी definition लिखें, कि यह तन्यत क्या होता है? जिसको हम क्या है? खीचकर जो है, लंबा कर सकते हैं उसको मतलब तन्यता और अगात वर्देता क्या होती है जिसे हम पीट पीट कर महीन चादरों में ढाल सकते हैं उसको बोलते हैं अगात वर्देता तो हमारा जो है यह सब सारा जो हमारे परशन उतर हैं हमने आपको करवा दिये हैं आपको अगर हमारी वीडि तो मास लगा के जाएं दो गश दूरी का पालन करें तो हम क्या है करोना से बच पाएंगे ठीक है तो मिलते हैं आगे की वक्षित के साथ बाई बच्चो